बहुत ही अच्छा दवाई बताने के लिए आया हूँ, जो ना ड्रेसिंग करने के लिए पहले के ज़माने में यूज़ किया जाता था और जो भेषज रत्नावली के व्रण शोथ रोगाधिकार में बताया है। भेषज रत्नावली में इसका तो बहुत ज़्यादा महत्व है और जो शल्य चिकित्सक लोग हैं, वह लोग भी इसका प्रयोग बहुत मात्रा में करते हैं तो इसका प्रयोग बहुत अच्छे से होता है। तो व्रण राक्षस तेल करके है। यह व्रण राक्षस तेल इसका नाम क्यों पड़ा है कि यह जो भी जख्म होता है उसको राक्षस की तरह पूरी तरह से कैप्चर करके पूरी तरह से ठीक कर देता है, इसलिए इसका नाम है व्रण राक्षस तेल। और हम लोग अगर भेषज रत्नावली देखते हैं और इसके कंटेंट्स देखेंगे ना तो इतने मज़ेदार हैं, इतने अच्छे हैं, इंटरेस्टिंग है। यह सारी चीज़ आप लोग खुद भी बना के और आप लोग अपने प्रैक्टिस में इसका प्रयोग कर सकते हैं। पुणे के मार्केट में तो यह मिलता है, आप लोग के उधर मिलता है कि नहीं मुझे उसकी जानकारी नहीं है, लेकिन पुणे में महाराष्ट्र में यह तेल इजीली अवेलेबल है। तो इसका नाम है व्रण राक्षस तेल और इसमें जो घटक द्रव्य हैं वह भी बहुत अच्छे हैं, आप लोग खुद भी बना सकते हैं। तो व्रण शोथ रोगाधिकार हम जब देखते हैं भेषज रत्नावली का, तो उसमें व्रण राक्षस तेल का कंटेंट्स ऐसा बताया है कि सूतकम गंधकम तालम सिंदूरम च मनःशिला रसोनम च विषम ताम्रम प्रत्येकम कर्षम आहरेत कुडवम सार्षपम तैलम साध्येत सूर्य तापतः नाड़ीव्रणम च विस्फोट मासवृद्धिं विचर्चिकां दद्रुकुष्टापची कंडु मंडलानि व्रणास्तथा व्रण राक्षसमय नामेदम तैलम हंति गदान बहुन। अब इसमें कुछ जो जो कंटेंट्स है वो उस पर ध्यान दीजिए। तो सबसे पहले लिया है चार पल की मात्रा में सरसों का तेल, जिसको हम कटु तेल बोलते हैं या फिर कड़वा तेल बोलते हैं। सरसों का तेल लिया है चार पल की मात्रा में। और कल्क के लिए क्या क्या द्रव्य लिया है तो पारद लिया है, विशेष रूप से पारद का जो रस कर्पूर है वह लिया है, गंधक लिया है, सारा न व्रण का रोपण करने वाले सारे द्रव्य है। और हरताल लिया है, रस सिंदूर लिया है, मनशिला लिया है, लहसुन लिया है, वत्सनाभ लिया है, ताम्र का बुरादा लिया है। यह प्रत्येक दो दो तोला की मात्रा में लेना है और इसमें ताम्र पात्र में ही इसको पकाना है। अगर हम कॉपर के पात्र में इसको बनाते हैं तो इसका गुणधर्म और ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ताम्र जो है वो जंतुघ्न है और ऐसे स्पेशल प्रॉपर्टी होती है कि व्रण का रोपण करने में ताम्र का पात्र में बनाया हुआ जो सरसों का तेल सिद्ध किया जाता है वह ज्यादा उपयोगी रहता है। और इसको बनाते टाइम ऐसे बोल रहे हैं कि यह दो सप्ताह धूप में रखना चाहिए। आप मतलब सिद्ध करिए और उसके बाद में धूप में रखिए, फिर सिद्ध करिए, फिर धूप में रखिए। ऐसे कर करके आप जब बनाते हैं तो जो सूर्य प्रकाश मिलता है उसका भी इफेक्ट होता है और जो हम मंदाग्नि दे रहे हैं जो तेल को सिद्ध करने के लिए उसका भी इफेक्ट पड़ता है। तो ये जो प्रोसेस है, मतलब ये जो बनाने का प्रक्रिया है वो और अच्छा रहता है। और कुछ लोग बोलते हैं कि बनाने के बाद दो सप्ताह सूर्य सूर्य प्रकाश में रखना चाहिए, जहाँ पर मतलब बारिश वगैरह ना है, मॉइस्चर ना हो, ओस ना पड़े। इस तरह से सूर्य प्रकाश में रखने से ये ज़्यादा और गुणकारी बन जाता है। बनाने के टाइम रखिए, या कुछ आचार्य बोलते हैं कि बनाने के बाद रखिए। और इसको कैसे बनाना है कि एक भाग कल कल्क द्रव्य ले लिया एक भाग और सोलह गुना पानी ले लिया और एक चौथाई भाग तेल ले लिया और सिद्ध कर दिया। और यथा फेनोद्गमस तेले फेन शांतिश्च सर्पिषी, फेन का उद्गम जब होने लगता है तो तेल का सिद्धि होता है, फेन शांत हो जाता है तो घृत सिद्ध हो जाता है। ये आप लोग को पता है। उसमें मृदु पाक, खर पाक और मध्य पाक, मृदु पाक, मध्य पाक और खर पाक होता है। तो अगर अभ्यंग के लिए लगाना है या व्रण रोपण करने के लिए लगाना है तो आपको खर पाक का प्रयोग करना है। अगर नस नस्य वगैरह तो देंगे नहीं क्योंकि बहुत ही स्ट्रांग है, सरसों के तेल में है, पीने के लिए भी नहीं देंगे। यह ज़्यादातर व्रण का रोपण करने के लिए, एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि बहुत ही उष्ण तीक्ष्ण है द्रव्य, सारे ऐसे द्रव्य डाले हैं, सरसों के तेल में बनाए, वो खास बात है। अगर हम नस्य में देंगे तो पेशेंट को ज़्यादा तकलीफ होगी। अभ्यंतरता भी यूज कर सकते हैं, अगर नासार्श है या फिर नाक में अगर कुष्ठ रोग बहुत ज़्यादा व्याप्त हो गया है तब हम नस्य दे सकते हैं। इसी तरह से व्रण अगर हो गया, पेट में गैस्ट्राइटिस हो गया है, अल्सरेशन हो गया है, तब एक दो ड्रॉप डाल के या ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस ड्रॉप किसी चीज़ में मिलाकर और तब दे सकते हैं। लेकिन ये ज़्यादातर एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए ही प्रयोग करने वाला दवाई है। अब इसको लगाने से भेषज रत्नावली में ऐसा बताया कि इसको लगाने से नाड़ी व्रण ठीक होता है, मतलब जो पाइलोनिडल साइनस होता है, जो मतलब ऐसे जख्म हो जाता है, जो भगंदर की तरह ऐसे अंदर अंदर फैल जाता है, और नाड़ी व्रण बोलते हैं। व्रण ऐसा जो नाड़ी की तरह अंदर उसका ओपनिंग है, तो वह उसमें इसका अगर हम लोगों ने रोपण किया तो बहुत अच्छा फायदा होगा। मतलब लगा के रोपण किया तो यह शोधन भी करेगा और रोपण भी करेगा। आजकल जैसे हाइड्रोजन पेरोक्साइड और बीटाडिन, इन सबसे हम ये जो क्लिनजिंग करके और फिर बीटाडिन लगा देते हैं, तो मतलब ड्रेसिंग करते टाइम आप लोगों ने देखा होगा, सर्जरी के ओपीडी में आप लोगों ने देखा होगा, पहले के ज़माने में यह इतना अच्छा दवाई होता था, मतलब होता था कि उस टाइम पे हमें बीटाडिन केमिकल की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। यह व्रण शोधन भी करता है, व्रण रोपण भी करता है। इसी तरह से विस्फोटक होता है, ऐसे अंदर ही अंदर ऐसे पस्चुल्स फट जाते हैं ऊपर आके गर्मी की वजह से, और ऐसे ये शुद्ध कुष्ठ में बताएँ तो विस्फोटक में भी इन्फ्लेमेटरी चेंजेस रहते हैं स्किन में, तो वहां पर भी अगर हमने इसका प्रयोग कर दिया एक्सटर्नल एप्लीकेशन में तो उसमें भी व्रण राक्षस तेल बहुत अच्छा काम करता है। राक्षस का मतलब है कि जिस तरह से राक्षस राक्षस सबको कैप्चर कर देता है और सबको पकड़ लेता है, उसी तरह से व्रण जो है, व्रण जो व्याधि है वह किस तरह से एक निगेटिव एनर्जी है, उसको मारने के लिए राक्षस के रूप में एक मेडिसिन बनाई है, तो इसका नाम है व्रण राक्षस तेल। उसी तरह से मांस वृद्धि अगर हो गई है किसी जगह तो वहां पर भी अगर व्रण राक्षस तेल लगा दिया जाए तो मांस वृद्धि में भी बहुत अच्छा काम करता है। इसी जो केलॉइड बोलते हैं, मांस वृद्धि या चर्म कील बोलते हैं, उसमें भी व्रण राक्षस तेल का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर चर्चिका जब है, जब एक्जिमा है, दाद खाद खुजली है, रिंग वॉर्म का इन्फेक्शन हुआ है, अभी बारिश के सीजन में ऐसे पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं जो गीला गीला अंडरवियर पहन लेते हैं, खासकर जो बॉयज़ हॉस्टल में रहने वाले जो बॉयज़ रहते हैं वो लोग एक या दो ही अंडरवियर यूज़ करते हैं और वो लोग ज़्यादा यूज़ नहीं करते, गीला गीला पहन लेते हैं, तो उनको ना साइड में ना बहुत ज़्यादा ये हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, फंगल इन्फेक्शन हो जाता है गीला अंडरवेयर पहनने की वजह से। मतलब गीला अंडरवेयर भी है और ऊपर से पसीना भी आ रहा है, तो उसके वजह से विष तैयार होता है और फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। या टिनिया के जितने भी इन्फेक्शन है उन सब में भी अगर व्रण राक्षस तेल का हम लोगों ने प्रतिसारण किया, वहां पे लगाया, ड्रेसिंग किया, तो बहुत अच्छा फायदा होगा। इसी तरह से दाद है, कुष्ठ रोग है, अपची है, मतलब गंडमाला अगर ज़्यादा बढ़ जाती है तो जो गांठ गांठ फट जाती है, फूट जाती है गले में और अपची जैसा कंडीशन आ जाता है, उसमें भी यह बहुत अच्छा काम करता है। फिर कंडू है, खुजली आ रही है तो सरसों का तेल है वो तो कंडू नगड़ में बताया ही है आचार्यों ने, खुजली को भी ठीक कर देता है, क्लेद को दूर कर देता है। मंडल कुष्ठ है उसमें बहुत अच्छा काम करता है। व्रण अगर है बहुत ज्यादा तो उसमें भी ये काम करता है। इसलिए इसको व्रण शोथा रोगाधिकार में व्रण राक्षस तेल बताया। इसके एक बार श्लोक पढ़ूंगा, उसके बाद में जो घटक द्रव्य है उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो व्रण राक्षस तेल के बारे में ऐसा बताया है कि सूतकम गंधकम तालम सिंदूरम च मनशिला रसोनम च विषम ताम्रम प्रत्येकम कर्षम आहरेत कुण्वम सार्ष्पम तैलम सादे सूर्य तापतः नाड़ीव्रणम च विस्फोट मांसवृद्धिं विचर्चिकाम दद्रुकुष्ठापची कंडो मंडलानि व्रणास्तथा व्रण राक्षस मेदम तैलम हंति गदान बहुन। अब ये जो है व्रण राक्षस तेल, आप लोग देखिए आपके सिटी में यह अवेलेबल है कि नहीं है। अगर अवेलेबल नहीं है तो आप लोग मुझे बोलिए, मैं आप लोगों को बनवा के भेज दूंगा। दूसरा बात, आप लोग इसको खुद भी बना सकते हैं, खुद का बनाया हुआ ज़्यादा गुणकारी रहता है, इसलिए मैं आप लोगों को यही बात बोलूँगा कि आप लोग खुद बनाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब इसमें एक एक जो कंटेंट्स है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो इसमें गंधक है, गंधक के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है, रस शास्त्र में पढ़ा है कि गंधक जो रहता है वह धातु क्षयजन्य अवस्था रहती है, उसमें बहुत अच्छा काम करता है। फिर प्रमेह में अच्छा काम करता है, मंदाग्नि में अच्छा काम करता है, हर तरह के कुष्ठ में काम करता है। अब आप लोगों ने पढ़ा है कि कुष्ठ जो रहते हैं सात महाकुष्ठ रहते हैं, ग्यारह जो रहते हैं वह शुद्र कुष्ठ रहते हैं, मतलब अठारह तरह के कुष्ठ बताए हैं अपने ग्रंथों में। और उसी तरह से और भी स्किन प्रॉब्लम्स रहती है, उन सब में भी व्रण राक्षस तेल का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है, क्योंकि इसमें गंधक है जो क्लेद को सुखाता है और हीलिंग करता है, नए नए ग्रैनुलेशन टिश्यूज को बनाता है, इसीलिए व्रण राक्षस तेल बहुत अच्छा काम करता है। और यह जो है, यह अगर इंटरनल यूज किया जाए व्रण राक्षस तेल तो अग्नि को बढ़ाता है, बृहण करता है। इसी तरह से ये इसको ऐसा बताया गया है कि अब गंधक द्रुति भी आप लोग ने मालूम है कि गंधक द्रुति भी गंधक से बनाया जाता है, तो वह भी स्किन प्रॉब्लम में बहुत अच्छा काम करता है। इसी तरह से बताते हैं कि ये विषग्न है, अगर कोई टॉक्सिन्स की वजह से व्रण शोथ हो गया है, टॉक्सिन्स लग गया है, बहुत सारे मेरे पास ऐसे पेशेंट आए जिनको ना केमिकल फैक्ट्री में कुछ ना केमिकल लग जाने की वजह से व्रण शोथ हो गया, उनको मैंने, अब वो लोग का ऐसा था कि ये जो केमिकल हमें लग गया है, एक्सपोजर हो गया स्किन को, तो उसको निकालने के लिए क्या दें, तो मैंने उनको व्रण राक्षस तेल से रोपण करने के लिए दिया और ड्रेसिंग करने के लिए दिया। इंटरनल तो मैं एक ही दिया, अमृता गुगुल, कैशो गुगुल, त्रिफला गुगुल और सूक्ष्म त्रिफला, और व्रण व्रण राक्षस तेल का मैंने रोज ड्रेसिंग करने को बोला। तो उनका ना वो टॉक्सिन्स का जो इफेक्ट हुआ था स्किन पे, वह पूरी तरह से न्यूट्रलाइज होके पूरी तरह से हील हो गया। इसी तरह से एक कृमिघ्न भी है, अगर वहाँ कोई व्रण शोथ हो गया है, वहाँ पे मतलब वुंड हो गया है बड़ा सा, और वहाँ पे छोटे छोटे मैगोट्स या छोटे छोटे कृमि उत्पन्न हो गए हैं जो हमें दिखते भी हैं, कुछ नहीं भी दिखते हैं, वहां पर भी ये कृमिघ्न कार्य होने की वजह से कृमियों को ये नष्ट कर देता है, मार देता है। इसलिए कृमिघ्न कार्य है। जंतुघ्न कार्य है, बैक्टीरिया और वायरल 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 का मतलब जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, वायरस या बैक्टीरिया के जो ये मैनिफेस्टेशन हो जाते हैं वहां पे, और वहां पे मतलब बहुत ज़्यादा वो फैलता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से। कोई भी व्रण हो गया या शोथ हो गया, व्रण शोथ हो गया, तो वहाँ वो फैलता है, तो वहाँ पर भी व्रण का ऊपर से प्रतिसारण करने के लिए या ऊपर लगाने के लिए, ड्रेसिंग करने के लिए व्रण राक्षस तेल का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। इसी तरह से यह क्लेद को शोषक है, क्लेद को सुखा देता है और उसी तरह से कंडू को दूर करता है। विसर्प अगर हुआ है, हर्पिस सिम्प्लेक्स अगर हुआ है या हर्पिस हुआ है, तो उसमें भी यह विसर्प का नाशक है। इसी तरह से कंडू में, कुष्ठ में, पामा में, दद्रु में, विसर्प में, त्वग रोग दोष में, फिर विष दोष में, भूत दोष में, कृमि दोष में बहुत अच्छा काम करता है। उसी तरह से और भी बहुत सारी बीमारियों में काम करता है, लेकिन मेन मेन जो मैंने एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए बताना जरूरी समझा वह सब मैंने बता दिया। अब इसमें हड़ताल डाला हुआ है। हड़ताल जो है वह कैसा रहता है कि हड़ताल पुराना से पुराना जो फिरंग रोग है, सिफिलिस और गोनोरिया सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस हैं, उसमें हड़ताल का प्रयोग किया जाता है। रस माणिक्य वगैरह का या उपदंश सूर्य रस का प्रयोग किया जाता है। तो यही हड़ताल इसमें डाला हुआ है, तो हड़ताल जो रहता है वह क्लेद को दूर करता है और हीलिंग प्रॉपर्टी उसमें रहती है, रीजनरेट करता है नए नए सेल्स को, नए सेल्स बनाता है हड़ताल, इसलिए हड़ताल डाला हुआ है। इसी तरह से वातरक्त अगर है और वहां पे वातरक्त में गाउटी आर्थराइटिस होके वो जख्म फट गया है और उसमें वो हील नहीं हो रहा है, उसमें व्रण राक्षस तेल का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। मेरे पास बहुत सारे ऐसे पेशेंट आए जिनको वेरिकोज वेन्स था और वो वेरिकोज अल्सर में कन्वर्ट हो गया, मतलब रक्तवाहिनी फूट गई और वहां जख्म हो गया और जो हील ही नहीं हो रहा था कोई भी मेडिसिन से। एलोपैथी के डॉक्टर्स भी वेरिकोज अल्सर में बहुत ट्राई कर रहे थे कि हील हो जाए, हील हो जाए, एंटीबायोटिक्स दे रहे थे, फोर्थ जनरेशन का एंटीबायोटिक्स दे रहे थे, लेकिन वो हील नहीं हो रहा था क्योंकि वहां पे लगातार स्त्राव होते रहता है, ब्लड सर्कुलेशन होते रहता है, मतलब वो दूषित क्लेद वगैरह बहुत होता है, सड़न हो रही थी बहुत ज़्यादा। और पेशेंट डायबिटिक भी होते हैं बहुत सारे वेरिकोज अल्सर में जो हील नहीं होता है, जो नॉन जो नॉन हीलिंग वुंड्स रहते हैं, वैसे सारे कंडीशन में अगर व्रण राक्षस तेल से हम लोगों ने अगर ड्रेसिंग किया, वहाँ पे पिच्चू रखा और या ये कॉटन का या कॉटन का या सिल्क का ऐसे गॉज लेके और वहाँ पे डिप करके व्रण राक्षस तेल का और वहाँ पे लगा दिया तो वो जल्दी जल्दी हील होता है। और ये मैंने अपने प्रैक्टिस में देखा है, इसलिए मैं आप लोगों को भी बता रहा हूँ कि व्रण राक्षस तेल से वेरिकोज अल्सर पूरी तरह से जल्दी जल्दी ठीक होता है। इंटरनल दवाई में सिंपल दवाई अमृता गुगुल, कैशो गुगुल, त्रिफला गुगुल और गंधक रसायन, सूक्ष्म त्रिफला, आरोग्यवर्धिनी वटी, कैशोर गुगुल, ये सब मैंने अल्टरनेट चेंज कर करके दिया तो उसमें फायदा होता है। कभी कभी कुष्ठग्न गण के द्रव्य द्रव्य देने पड़ते हैं, कभी कंडुग्न गण के द्रव्य देने पड़ते हैं, कभी उदर्द प्रशमन, कभी वर्ण गण के देने पड़ते हैं। जब वह हील हो जाता है तो कलर भी लाना जरूरी होता है, इसलिए वर्ण गण के दवाइयाँ देना जरूरी होता है। और जो ये चार चीजें हैं ना, कुष्ठग्न गण, कंडुग्न गण, वर्ण गण, उदर्द प्रशमन गण, ये सब कैसे है कि अलग अलग शेड्स में ये मेडिसिन है जो स्किन पे ही काम करते हैं। इसका प्रयोग आप लोगों को प्रैक्टिस में करना चाहिए। तो हड़ताल जो है ना, ये फिरंग रोग में काम करता है। वातरक्त में अगर रक्त वहां से स्किन फट गए और बहुत ज्यादा सुपरफिशियल उत्तान वातरक्त है और वहां पे जख्म हो गया है जो हील नहीं हो रहा है, तो वहां पे व्रण राक्षस तेल का प्रयोग करने से बहुत जल्दी जल्दी हील होने लगता है। विसर्प में भी त्वचा रक्त मांस लसिका इनकी दृष्टि होती है, रक्त धातु की दृष्टि होती है, पित्त दोष बढ़ा हुआ रहता है और वह आशुकारी रहता है। और विसर्प का जो वो स्किन पे वो फैलता है बहुत ज्यादा, दाह पाक भी रहता है। तो इसमें जो हड़ताल, मनशिला वगैरह जो डाला हुआ है ना, ये जल्दी जल्दी उसको हील करने लगता है। विचर्चिका में काम करता है, हर तरह के कुष्ठ में काम करता है, अर्श व्याधि में काम करता है, विषम ज्वर में काम करता है और भगंदर में काम करता है। जो अलग अलग फिस्चुला का, फिस्चुला इन एनो आप लोगों ने पढ़ा है, उसमें भी अगर इससे ड्रेसिंग कर दिया जाए तो यह व्रण राक्षस से उनको भी हील कर देता है। व्रण में काम करता है, नाड़ी व्रण में काम करता है। कष्ट कर स्फोट है, कोई स्किन पे ऐसा इरप्शन हुआ है, कोई ऐसे जख्म हुआ है और या फिर स्किन खराब हो रही है और शुद्ध कुष्ठ में आता है, उसमें भी इससे ड्रेसिंग करने से फायदा होता है। फिर वात रक्तजन्य अन्य रोगों में भी इसका प्रयोग करने से फायदा होता है। इसी तरह से यह श्रेष्ठ लेखन भी कार्य करता है, व्रण का शोधन भी करता है, विषग्न भी है व्रण राक्षस, क्योंकि इसमें मनशिला है। मनशिला जो लेखन कार्य करती है, रोपण कार्य करती है, विषग्न कार्य करती है, क्लेद का शोषण करती है, वर्ण कर है, कलर को अच्छा लाती है। उसी तरह से रक्त विकार को अच्छा करती है, भ्राजक पित्त को अच्छा करती है, रंजक पित्त को अच्छा करती है। इसलिए मनशिला युक्त जो व्रण राक्षस तेल है वह बहुत अच्छा काम करता है। कफ वातजन्य संप्राप्ति है, विशेष रूप से कफज व्याधि है जिसमें कंडू और क्लेद बहुत ज्यादा बढ़ा है, उसमें बहुत अच्छा काम करती है। कृमि रोगों में, विष रोगों में, क्षय में कहीं पर भी धातुओं का क्षय हो रहा है, डायबिटिक वुंड है जो कहीं भी हील नहीं हो रहा है, उसमें भी इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। अब इसमें सबसे पहले रस कर्पूर बताया, पारद या रस कर्पूर, पारद गंधक का कजली बना के भी कर सकते हैं या रस कर्पूर में अगर हमने गंधक डाल के किया तो भी फायदा होगा। तो इसके बारे में रस रत्न समुच्चय में रस कर्पूर के बारे में बताया कि यह फिरंग में अच्छा काम करता है, उपदंश में काम करता है, विष में अच्छा काम करता है, फिर कृमि को नाश करता है, व्रण को नाश करता है। इसी तरह से अभी हम इसमें जो वनस्पतियां हैं वह देखेंगे और उसके बाद में फिर से वो श्लोक में जाके हम फिर से एनालिसिस करेंगे। तो इसमें ऐसे ऐसे वनस्पतियां हैं जो चिकित्सा के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहती हैं। आ, मैं एक मिनट रुक जाइए, मैं आपको, हाँ लहसुन इसमें डाला हुआ है। तो लहसुन कल मैंने जैसे बताया था कि रसोन क्षीरपाक बहुत ज़्यादा कंडू वगैरह में स्किन प्रॉब्लम में ठीक करता है। तो रसोन में भी सल्फर होता है, तो सल्फर का गुण जो युक्त नेचुरल सल्फर मिल रहा है वह क्या करता है कि वह व्रण का रोपण करता है। त्वचा में ये बहुत सारे सड़न होने जैसा जो संप्राप्ति है, गैंग्रीन होने जैसी संप्राप्ति है, उसमें लहसुन जो है वो बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए लहसुन इसमें डाला हुआ है। कृमि कुष्ठ किलासग्नो, कृमि में, किलास में, कुष्ठ में गुल्मनाशना स्निग्धोष्ण से वृक्ष लहसुना कटको गुरु, वृक्ष गुण है इसमें, मतलब शुक्र बढ़ाने की ताकत है। शुक्र जितना बढ़ेगा वह स्किन को जल्दी जल्दी हील करता है, इसलिए व्रण नाशक तेल का प्रयोग हम लोग उसमें हम लोगों ने सर, ये लहसुन डाला है तो बहुत अच्छा फायदा होता है। इसी तरह से सरसों, सरसों का तेल मेन घटक द्रव्य है, उसके बारे में क्या बताया है भाव प्रकाश निघंटु में हम देखते हैं। तो इसमें बता रहे हैं कि सर्षपः कटुक स्नेह स्तंतुभश्च कदम्बका गौरस्तु सर्षपः प्राज्ञे सिद्धार्थ इति कथ्यते। सर्षपस्तु रसे पाके कटुक स्निग्ध सतिक्तका तीक्ष्णोष्ण वातग्नो रक्तपित्ताग्नि वर्धना रक्षोहरो जयत कंडोम कृमि कुष्ठ कृमि गदान ग्रहान यथा रक्त सदा गौरः किंतु गौरव वरो मतः। मतलब सरसप के पर्याय नाम बता रहे हैं कि सरसप है सरसों, सरसों का हम लोग खाने में भी सरसों का प्रयोग करते हैं, लेकिन यहाँ पर ये थर्टी टू तोला, एक मिनट रुके, व्रण राक्षस तेल में चार पल मतलब थर्टी टू तोला इतना सरसों का तेल में सिद्ध किया गया है। तो यह बता रहे हैं कि सरसप, कटुक, स्नेह, तुंदुब और कदम्बक ये इसके पर्याय नाम है। सफेद सरसों या पीली सरसों जो रहती है, आप लोगों ने वो देखा होगा, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, उसमें शाहरुख खान जो है वो काजल के साथ, काजोल के साथ वो सरसों के उसमें खेत में मिलता है, जहाँ पीली सरसों रहती है बैकग्राउंड में, आप लोगों ने देखा है। तो पीली सरसों जो रहती है उसको गौर सरसप या सिद्धार्थक बोलते हैं। तो यह सरसों है, विपाक में कटु रस रहता है, स्निग्ध रहता है, कटु रहता है, तिक्त रस रहता है, तीक्ष्ण रहता है, कफ वात नाशक है, उष्ण है, क्लेद को दूर करता है, कंडू को ठीक करता है। कहीं पर भी शीत पित्त जैसे पेशेंट आ रहे हैं, आप सरसों का तेल नीम के कल्क के साथ लगा दीजिए, शीत पित्त एकदम ठीक हो जाता है। तो इसीलिए सरसों का उपयोग बहुत ज़्यादा है और यह कंडुग्न गण में है, खुजली को दूर करता है, उदर्द प्रशमन गण में भी है। इसलिए मतलब अगर उदर्द है, शीत पित्त है, उसमें हम लोग इसका प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर ये रक्षोघ्न है, रक्षा करती है, बाधा को दूर करती है। जो यूपी बिहार के मजदूर महाराष्ट्र वगैरह में आते हैं ना, तो वो लोग नंगे पैर घूमते हैं ठंडियों में, बरसात में, उनको कुछ भी नहीं होता है। बाकी लोग स्वेटर और मफलर या फिर टोपी लगा के घूमते हैं, लेकिन वो लोग के पास गरीब होते हैं, वो लोग ये सब नहीं होते हैं। वो लोग क्या करते हैं कि खाने में भी सरसों का तेल यूज करते हैं और लगाने के लिए भी अभ्यंग रोज करते हैं वो लोग। तो अभ्यंग करने से क्या होता है, ठंडी प्रवेशित नहीं हो पाती है, तो वो लोग में इतना रेजिस्टेंस रहता है कि वो कहीं पर भी नंगे पैर भी घूमेंगे तो उनको तकलीफ नहीं होगी। इसका मतलब ये है कि ये रक्षा करती है, भूत बाधा को भी दूर करती है, कुष्ठ को काम करती है, कृमि पे बहुत अच्छा काम करती है और खुजली को दूर करती है। और यह खाने के काम आता है, मालिश के काम आता है। तो यह व्रण राक्षस तेल है, यह इंटरनल यूज में भी यूज हो सकता है या एक्सटर्नल यूज में तो होता ही होता है। इसको लगाने से बहुत ज़्यादा मतलब वो कंडू और क्लेद अगर है तब काम होगा। लेकिन अगर पित्त प्रकृति है और जो भी जैसे वातरक्त भी है, पित्त प्रधान है, पित्तज विसर्प है, पित्तज औदुम्बर कुष्ठ है, उसमें इसका हम लोग ध्यान से देते हैं, क्योंकि सरसों का तेल है वो लगाने से कभी-कभी वो बढ़ने का चांस रहता है। उसी तरह से वत्सनाभ के बारे में हम लोग देखेंगे, क्योंकि वत्सनाभ जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट घटक द्रव्य है, जिसको मीठा विष बोलते हैं। वत्सनाभ के बारे में ऐसा बताया है कि यह त्वचा में जब जाता है तो वत्सनाभ जो है यह उत्कृष्ट स्वेद स्वेद को लाता है, मतलब स्वेदव स्रोतस में अच्छा काम करता है। जितना अच्छा से पसीना आएगा उतना स्किन का प्रॉब्लम जल्दी जल्दी ठीक हो जाएगा। यह मूत्र का प्रमाण भी बढ़ाता है। तो व्रण शोथ में क्लेद निकालना है तो मूत्र प्रवृत्ति अच्छे से होने लगेगी तो फिर वह अपने आप क्लेद निकल जाएगा, कंडू कम हो जाएगा, सूज कम हो जाएगा। और इसीलिए वत्सनाभ का प्रयोग यहाँ एक्सटर्नल एप्लीकेशन है, इंटरनल एप्लीकेशन के लिए किया है। इंटरनल एप्लीकेशन में अगर व्रण राक्षस तेल देंगे तो जो बचनाग है वह क्या करेगा कि वह आम का पचन करेगा, दीपन पचन करेगा, ज्वरघ्न है। इस तरह से इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। तो मैंने ऑलमोस्ट सारे द्रव्यों के बारे में आप लोगों से विस्तार से बताया। अब व्रण राक्षस तेल के बारे में मैं फिर से एक बार श्लोक पढ़ूंगा और उसके अर्थ बताऊंगा क्या क्या कंटेंट्स है, और उसके बाद में हम लोग आपके प्रश्न उत्तर हैं उसका हम लोग आंसर देंगे। तो व्रण राक्षस तेल के बारे में बता रहे हैं कि सूतकम गंधकम तालम सिंदूरम च मनशिला रसोनम च विषम चाम्रम प्रतिकम कर्षम आहरेत कुड़वम सार्शो तैलम साध्य सूर्य तापता। मतलब सूर्य के सनलाइट देना बहुत जरूरी है। नाड़ी व्रणम च विस्फोट मांस वृद्धि विचर्चिकाम दद्रुकुष्टापची कंडु मंडलानी व्रणास्तथा व्रण राक्षस नामेदम तैलम हंति गदान बहुन। मतलब इसमें सरसों का तेल, कटु तेल लेना है चार पल की मात्रा में या थर्टी टू तोला की मात्रा में लेना है। कल्क के लिए पारद लिया, पारद से ज्यादा रस कर्पूर है वह ले लिया, गंधक ले लिया, उनकी कज्जली बना लिया, फिर हड़ताल डाला उसमें, रस सिन्दूर डाला। रस सिन्दूर का रह गया था, वह योगवाही और हीलिंग करता है जल्दी जल्दी, और वह सूक्ष्म स्रोतोगामी रहता है, क्लेद को दूर करता है, कंडू को दूर करता है और स्थानिक धात्वग्नि को अच्छा करता है, इसलिए रस सिन्दूर डाला है, मनशिला डाला है, फिर लहसुन डाला है, मीठा विषा मतलब <coughs> वत्सनाभ डाला है और ताम्र डाला है। ताम्र रह गया था, ताम्र लेखन भी करता है, व्रण का रोपण भी करता है, जंतुघ्न भी है, कृमिघ्न भी है, विषघ्न भी है, इसलिए ताम्र का प्रयोग यहाँ पर किया है। अगर बहुत ज्यादा क्लेद हो रहा है, बहुत ज्यादा कफ बढ़ा हुआ है, मेद बढ़ा हुआ है, उसमें ताम्र भस्म अगर हम लोग डाल देते हैं तो वो जल्दी जल्दी हील करता है, कफ और क्लेद को निकाल के लेखन कार्य करता है इसमें, इसलिए व्रण का शोधन भी करता है, व्रण का रोपण भी करता है। तो इसको बनाने के बाद ड्यूरिंग प्रोसेस भी सनलाइट देना चाहिए और आफ्टर प्रिपरेशन तेल और ज़्यादातर खर पाक के रूप में बनाए तो ये अभ्यंग के लिए या लगाने के लिए, प्रतिसारण के लिए अच्छा काम करता है। बहुत सारे ग्रंथकार ऐसे बोलते हैं कि प्रतिसारण के लिए मृदु पाक अच्छा रहता है, क्योंकि खर पाक उतना अच्छा हील नहीं कर पाएगा। शोधन अगर करना है व्रण का तो खर पाक ठीक है, लेकिन अगर रोपण करना है, व्रण को जल्दी जल्दी करना है तो मृदु पाक करना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप लोगों को पेशेंट को व्रण रोपण के लिए करना है तो मृदु पाक बनाइए, अगर शोधन करना है व्रण का या विद्रधि को शोधन करना है तो खरपाक वाला यूज करिए। कुछ वैद्य जो है वो खरपाक वाला बना के रख लेते हैं, कुछ मध्य पाक बना के रख देते हैं, कुछ मृदु पाक बना के रख लेते हैं। इस तरह से तेल को सिद्ध करके प्रयोग करते हैं। और डायरेक्ट सरसों का तेल मत लीजिए। आप अगर भैषज्य रत्नावली देखेंगे, सॉरी रसरत्न समुद सॉरी शारंगधर संहिता देखेंगे, या फिर हमारे पास जो भैषज्य कल्पना का बुक है सिद्धनंदन मिश्रा जी का, उसमें बताया है कि कटु तेल की मूर्छना होना जरूरी है, एरंड तेल की मूर्छना जरूरी है, तिल तेल की मूर्छना जरूरी है, मतलब दो बार दो बार उसको पकाना जरूरी है। अगर तेल मूर्छित नहीं है और आपने डायरेक्ट बना दिया तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। आजकल जो कंपनियां दवाइयां बनाती हैं वो लोग मूर्छना नहीं करती हैं, डायरेक्ट ही सरसों का तेल डाल देती हैं, जो शास्त्र के हिसाब से गलत है। तो कट्टू तेल है, सरसों का तेल है, इसको मूर्छित करके ही इसका प्रयोग करना चाहिए, तभी सिद्ध करना चाहिए, मतलब दो बार पाक करना जरूरी होता है। तो इसका प्रयोग करने से नाड़ी व्रण ठीक होता है, विस्फोट ठीक होता है, मांस वृद्धि, विचर्चिका, दाद, कुष्ठ, अपची, कंडू, मंडल, मंडल कुष्ठ, व्रण आदि ये सबको ठीक करता है। डायबिटिक वुंड में जो नॉन हीलिंग, हीलिंग वुंड्स है, जो डायबिटीज की वजह से बढ़ जाते हैं या एम्पुटेशन करने तक की नौबत आती है, उसमें व्रण राक्षस तेल आप लोग खुद बना के इसका प्रयोग करिए। हमारे सर ऐसा बोलते हैं कि अगर आप, और ये ताम्र के पात्र में ही बनाने के लिए बोला है। हमारे आदरणीय गुरुजी जम, समीर जमदग्नि सर बोलते हैं कि आपके पास इतना टाइम नहीं है, आपके पास ऐसे पेशेंट आ गए जिनको हमें तुरंत ही कुछ तो दवाई देके और ठीक करना है, तो आप जरूरी नहीं कि तेल पाक करें, उतना टाइम नहीं है आपके पास, कोई बात नहीं, आप पहले फॉलोअप में सरसों का तेल दे दीजिए और ये सारे द्रव्य जो हैं वह उसका पाउडर बना के दे दीजिए और हर समय बोलिए कि आप ना जब भी इसको लगाएंगे वहाँ पे व्रण पे तो सरसों का तेल और ये पाउडर मिक्स करके और वहाँ लगा के रखिए। ऐसा करने से भी फायदा होता है। और जब आपको समय मिले तो यह तेल को सिद्ध करके अपने पेशेंट के लिए यूज करिए, आपका प्रैक्टिस और ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि रिजल्ट अच्छा आता है, फास्ट आता है और परमानेंट क्योर हो जाता है। इसलिए इस तरह का व्रण राक्षस तेल मैंने आप लोगों को बता दिया। भैषज रत्नावली में व्रण शोथ रोगाधिकार में बताया है। यह पुणे में बहुत प्रचलित द्रव्य है, महाराष्ट्र में आप जो पुराने पुराने वैद्य हैं वो लोग इसका प्रयोग करते हैं। तो हम लोग, मैंने इसलिए उचित समझा, आप लोग की सिटी में मिलता है कि नहीं मुझे बिल्कुल भी जानकारी नहीं है। अगर नहीं मिलता है तो आप लोग मुझे बताइए या खुद बना के इसका प्रयोग करिए, तो फिर आप लोग का प्रैक्टिस अच्छा हो जाएगा। और जो सर्जन लोग हैं, जिन लोगों को सर्जरी करने के बाद उसको जल्दी जल्दी व्रण को ये सुखाना बहुत ज़रूरी होता है, हीलिंग करना ज़रूरी होता है, वहाँ पे कुछ ड्रेसिंग करना होता है और वो हील नहीं अगर हो रहा है कोई परिस्थिति की वजह से, तो सर्जन लोगों के पास तो ये जरूर ही तेल मेडिसिन रहना चाहिए। केवल जात्यादि तेल या शतधौत घृत या जात्यादि घृत पे ही डिपेंडेंट मत रहिए, नीम तेल करंज तेल पर ही मत रहिए, कभी कभी दूसरे द्रव्यों की तरफ भी देखना चाहिए। क्या पता जो आप अभी रूटीन प्रैक्टिस में यूज कर रहे हैं उससे इसका वन फोर्थ टाइम लगे और जल्दी हील हो जाए। इसलिए ऐसा सोच के कुछ नया नया दवाई डिस्कवर करते रहना चाहिए और बनाते रहना चाहिए, ऐसा मैं आप लोगों से विनती करता हूँ। अब मैं आप सभी लोगों को जो प्रश्न उत्तर है उसका उत्तर देने का प्रयत्न करता हूँ। डॉक्टर जितेंद्र कुमार जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर स्वर्णा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर शंकर प्रसाद वैश्य जी नमस्ते प्रणाम आपको। ये थोड़ा हैंग हो रहा है, दो, दो मिनट रुक जाइए। आप लोग बहुत अच्छे चिकित्सक हैं। डॉक्टर स्वर्णा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर शंकर प्रसाद जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रंजीता कश्यप जी का प्रश्न है कि तेल और घृत को मूर्छित कैसे करते हैं, तो ये आप सिद्धिनंदन मिश्रा जी की बुक है जिसमें तेल मूर्छना और स्नेहपाक कल्पना जो अध्याय है उसमें तेल मूर्छना और घृत मूर्छना और तेल में भी एरंड तेल का अलग मूर्छना करने का बताया प्रोसेस, फिर कटु तेल सरसों के तेल का अलग बताया, घी का अलग बताया, वह देख लीजिए। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो मुझे टाइम दीजिए, मैं एक दो दिन में वह आपको अच्छे से बता दूंगा। और आप लोग ना बहुत अच्छे चिकित्सक हैं। डॉक्टर राजधवन जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रमन गर्ग जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर विकास विश्वकर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सस्मिता नायक जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्यवान जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर हाँ, पित्त प्रकृति वालों को अगर क्लेद है, पित्त प्रकृति है लेकिन उनको क्लेद कंडू बहुत ज़्यादा है, तो वहां पर इसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर पित्तज विसर्प है, आग्नेय विसर्प है, औदुम्बर कुष्ठ है, जहां पित्त बहुत ज़्यादा डोमिनेंटली बढ़ा हुआ है, दाह पाक बहुत ज़्यादा हो रहा है, उसमें आप सरसों का तेल डालेंगे तो और दाह पाक बढ़ने का चांस रहता है।
रक्त पित्त के हेतु में बताया कि सरसों का तेल का अति सेवन वह रक्त पित्त को करता है, तो वहां पर आपको अगर वो दाहपाक बढ़ाना है तो आप इसका प्रयोग करिए, अगर दाहपाक नहीं बढ़ाना तो इसका प्रयोग मत करिए। पित्त प्रकृति हो लेकिन वो व्रण में वातज पित्तज कफज इस हिसाब से आपको डिसाइड करना है। डॉक्टर रानू मंडल, अभी क्या है कि मैं अपने प्रैक्टिस में बहुत सारे पेशेंट जो स्नेहन शोधन के लिए आते हैं तो बहुत सारे लोगों को मैं तिल तेल देता हूँ, लेकिन सरसों का तेल भी देता हूँ क्योंकि नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा चलता है। तो सरसों का तेल लगाते ही और स्वेदन लेते ही बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा ईचिंग होने लगती है या घमौरियाँ आ जाती हैं, तो ऐसे लोगों को हम सरसों का तेल बंद करते हैं और नारियल का तेल दे देते हैं या फिर हम दूसरा तेल दे देते हैं अभ्यंग के लिए। तो यह पित्त प्रकृति है लेकिन आ, आ, उसका पित्त भी बढ़ा हुआ है, तो उस हिसाब से आप देखिए ये उसको सूट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हमें, हम चिकित्सक हैं, हमें बीमारी को बढ़ाना नहीं है। व्रण शोथ है तो अगर दाह पाक बहुत ज़्यादा है, बर्निंग हो रहा है, वातरक्त में भी ऐसा दाह पाक हो रहा है, तो उसमें अगर ये सरसों के तेल बनाया हुआ द्रव्य देंगे तो और तकलीफ दे सकता है, इसलिए उसको ना दें। डॉक्टर रानू मंडल जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर अंजना सक्सेना मैडम जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्यभान नायक जी नमस्ते प्रणाम आपको। सत्यभान नायक जी बोल रहे हैं कि सर एक रोगी को ट्राइग्लिसराइड बढ़ गया है, छः महीने पहले तो मैंने आरोग्यवर्धिनी वटी, मेदोहर, विडंगादि लौ, महामंजिष्ठादि क्वाथ देने के साथ दो महीने प्रयोग करने पर नॉर्मल हो गया था, अभी पुनः बढ़ गया है, मैंने गरिष्ठ भोजन, चाय, कॉफ़ी, मिठाई आदि बंद कर दिया है, ये नॉनवेज टोटली बंद कर दिया है, तथापि पुनः कैसे बढ़ा, इस पर प्रकाश डालिए। तो जरूरी नहीं, इसके लिए क्या करना चाहिए, वो आपने बंद कर दिया है तो पेशेंट आपको बोल रहा है कि वो बंद कर दिया, लेकिन वो पेशेंट ने बंद नहीं किया। मिथ्या आहार विहार किए बिना कोई भी बीमारी नहीं होती है। आप उनका ये देखिए कि चाय पीने के पहले वो पानी पीते हैं क्या, या फिर उनका कुछ ना कुछ तो ऐसा कारण है जिसके वजह से ये हो रहा है। बिना कारण के कोई भी कार्य नहीं होता है। हम लोगों ने सत्कार्यवाद पढ़ा है, असत्कार्यवाद भी पढ़ा है, सत्कार्यवाद भी पढ़ा है। अगर बीज है तो वृक्ष है, सत्कार्यवाद आप लोगों ने पढ़ा है पदार्थ विज्ञान में। तो अगर हेतु सेवन है तो वह व्याधि जरूर ही होगा, आपको ये निकालना पड़ेगा। आ, आप हमारे ग्रुप में हैं कि नहीं मुझे जानकारी नहीं है, आप हमारा वो केस शीट भर दीजिए जो मैं ग्रुप में शेयर किया हूँ, वो भर देंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि क्या ऐसा हो रहा है संप्राप्ति की ट्राइग्लिसराइड बढ़ रहा है, या तो यकृत का कार्य अच्छा नहीं हो रहा है, चिंता बहुत है, रात्रि जागरण हो रहा है, सुबह लेट उठना हो रहा है, दिवा स्वाप हो रहा है, मतलब आहारात्मक भी गड़बड़ है, विहारात्मक भी गड़बड़ है। या फिर पेशेंट क्या करते हैं कि सात दिन एक हफ्ते में होते हैं, छः दिन परहेज पालते हैं और एक दिन जाके ड्राई डे करके और वो बहुत ज़्यादा मदिरा पीते हैं, शराब पीते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा उल्टा पुल्टा खाते हैं, पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह बहुत खाते हैं, और वो बोलते हैं कि हम तो नॉनवेज नहीं खा रहे हैं, हम तो चाय कॉफ़ी नहीं खा रहे हैं, हम ये नहीं खा रहे हैं, लेकिन जो खा रहे हैं वह इतना ज़्यादा गरिष्ठ होता है कि वो ट्राई, अब पिज़्ज़ा वगैरह खाएंगे तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ेगा ही उतना, क्योंकि सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, उतना शारीरिक कर्म मतलब परिश्रम किया नहीं जाता। पहले के ज़माने में लोग साइकिलिंग करते थे, लोग साइकिल से ही जाते थे, दूर दूर तक जाते थे। आजकल साइकिल से जाना एक अपमान, मतलब क्योंकि स्टैंडर्ड का वो हो जाता है कि इतने बड़े हैं, कार है, पैसा है, इतना रेपुटेशन है और साइकिल पे चल रहे हैं। तो इसलिए आजकल लोग ना साइकिलिंग करना, दौड़ना, भागना, मॉर्निंग वॉक करना, ये सबसे दूर जाते जा रहे हैं। और सिटी एरिया में तो बहुत ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसीलिए आप देखिए हेतु कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा। आपके पास अगर केस केस शीट नहीं है तो आप मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको भेज देता हूँ। डॉक्टर नितिन बंसल जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर ओम प्रकाश तिवारी जी बोल रहे हैं कि सोरियासिस में उपयोगी होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। जो वात कफज संप्राप्ति है, जिसमें कंडू है, क्लेद है बहुत ज़्यादा, उसमें काम करेगा। लेकिन अगर पित्त के है, दाह पाक बहुत ज़्यादा हो रहा है, बर्निंग हो रहा है, तो इसका प्रयोग मत करिए। मैंने एक बार कल दिया था सोरियासिस में, तो वो पेशेंट को बहुत ज़्यादा ये बढ़ गया था सोरियासिस, तो फिर उनको तक्र धारा वगैरह कराना पड़ा और पित्त शामक चिकित्सा करना पड़ा। सरसों का तेल है तो इसलिए पित्त वाली संप्राप्ति में दाह पाक है तो उसमें नहीं प्रयोग करना चाहिए। डॉक्टर विनय मित्तल जी नमस्ते, प्रणाम आपको। आयुर्वेद का भी साइड इफेक्ट होता है, अगर उल्टा तरह से हम लोग अगर देंगे तो आयुर्वेद का भी साइड इफेक्ट होता है। जो मेडिसिन अच्छा काम करती है अगर वो गलत तरीके से दिया जाए तो, अभी ये चीज मैं नहीं बोल रहा हूँ, चरक संहिता में बताया कि कम मात्रा में विष भी, जैसे कफज उदर में बताया, कफोदर में कि वहां पे, या कफज गुल में विष का प्रयोग बताया, सर्प विष से कटवाने के लिए बोला है कफज उदर में। विष भी अमृत के समान कार्य करता है, लेकिन डोज और युक्ति का महत्व रहता है। उसी तरह से अमृत भी जहर बन जाता है। अमृत मतलब इस संसार में दिव्य औषधियों का सार भाग, जितना स्वरस वगैरह निकाल के सार भाग है वो अमृत रहता है, उससे मृत्यु नहीं होती और बुढ़ापा नहीं आता। जरा नाशक है और मृत्यु हर है। तो अगर वो ज्यादा मात्रा में अगर अमृत पिला दिया जाए वह भी विश्वत हो जाता है। घी भी पिला रहे हैं तो अगर अग्नि मांद्यता है और आम है तो घी भी विश्वत हो जाता है। अति सर्वत्र वर्जित और युक्ति का महत्व होता है। तो इसीलिए ना सोरियासिस में जहां पित्त की संप्राप्ति है, दाहपाक है, वहां पर इसका प्रयोग ना करें। डॉक्टर रंजीता जी बोल रहे हैं कि जात्यादि ऑयल वर्क नहीं करेगा वुंड में, ये किसने कहा कि नहीं करेगा? मैंने तो ऑप्शन में दूसरा दवाई भी बताया। जात्यादि तेल का प्रयोग तो आप रेगुलर यूज में करते ही हैं, कुछ और दवाइयाँ भी ढूंढना जरूरी है। हो सकता है रंजीता जी ये दवाई बनाएं और बहुत अच्छा रिजल्ट आए तो इनको पेटेंट मिल जाए, फिर एक फैक्ट्री डाल दें व्रण राक्षस तेल के नाम से, ऐसा बोर्ड पे लिखा होगा फार्मास्यूटिकल कंपनी, व्रण राक्षस तेल उत्पादन कंपनी फार्मा, तो वो कितना अच्छा होगा, व्रण राक्षस तेल, व्रण के लिए जो राक्षस है ऐसा तेल। तो इस तरह से ये नाम भी इतना बढ़िया है, व्रण राक्षस तेल, ऐसा आप कर सकते हैं। तो आप ये पहले घर पे बनाइए, थोड़ा बनाइए, 250 ml तक बनाइए या 1 लीटर तक बनाइए, अगर अच्छा रिजल्ट आएगा तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं। भैषज रत्नावली देखिए उसमें है।
डॉक्टर रंजीता जी बोल रहे हैं कि अगर सल्फर ड्रग एलर्जी है तो गंधक योग दे सकते हैं, बिल्कुल नहीं दे सकते हैं। किसी को सरसों के तेल से एलर्जी है उसको भी नहीं दे सकते हैं। जो चीज़ का एलर्जी है उसमें इसका प्रयोग नहीं करना है। सल्फर ड्रग एलर्जी में गंधक का प्रयोग नहीं करना है, नहीं तो और बढ़ जाता है। डॉक्टर रवि कुमार सिंह जी, आप तो सर्जन हैं, शल्य चिकित्सक हैं डॉक्टर रवि जी, आपको इसको बना के इसका प्रयोग अपने पेशेंट में करके देखना चाहिए कि कैसा फायदा हो रहा है। डॉक्टर राज धवन जी बोल रहे हैं कि फोर पल is equal to sixteen तोला। अब मुझे नहीं पता वो जो हिंदी ट्रांसलेटेड है उसमें चार पल मतलब बत्तीस तोला ऐसा बताया है। अब एक बार उसको चेक करना पड़ेगा, जो उसमें बताया है वो मैंने आपको बता दिया, एक बार मैं भी चेक करके फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। Thank you आपका, आपने देखा, एक बार मैं कंफर्म करके बताऊंगा। डॉक्टर वरुण कुमार जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर सोनाली जी बोल रहे हैं कि बस्ती और नस्य के लिए कौन सा पाक यूज करें। बस्ती के लिए अगर यूज करना है तो मृदु पाक या मध्य पाक का प्रयोग करते हैं। नस्य के लिए हमेशा ही मृदु पाक का प्रयोग करना चाहिए। डॉक्टर सोनाली जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर सोनाली जी आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपका बहुत चलेगा, आप प्रयत्न करिए, आप जहां पर भी हैं वहां पर प्रैक्टिस करने का कोशिश करिए। केवल सुनना, ये कहानी जैसा नहीं है कि सत्यनारायण की कहानी सुन रहे हैं, सुनना है और फिर पूजा पाठ किए और फिर छोड़ दिए, ऐसा नहीं है। ये ना जो प्रैक्टिस होता है एक साधना होती है, प्रैक्टिस जो होता है वो कर्म होता है एक डॉक्टर का। जितना डॉक्टर मतलब हम जैसे इंजीनियर है, अगर वो इंजीनियरिंग वर्क नहीं करेगा, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उसके पास लैपटॉप है और वो काम नहीं कर रहा है तो उसका क्या मतलब है। इसी तरह से जो डॉक्टर हैं, भले एमबीबीएस हो या आयुर्वेद के हो या होम्योपैथी के हो, आप लोग चिकित्सक हैं, अगर चिकित्सा ही काम नहीं करेंगे तो फिर क्या मतलब है इतना डिग्री लेके, इतना मेहनत से पढ़ के। आप लोग चिकित्सा करिए और रिजल्ट देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कितना आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। और आप लोग को कोई और प्रश्न है तो आप लोग पूछिए, मैं आप लोगों को आंसर दूंगा। मेरा थोड़ा आज एनर्जी डाउन है क्योंकि मैं सिटी गया था तो मैं बहुत थक गया हूँ, लेकिन मैं तब भी अपना काम नहीं छोड़ता हूँ। मुझे आज ज़ोर से बोलने को नहीं हो रहा है, मैं धीरे धीरे बोल तो रहा ही हूँ। डॉक्टर वैशाली जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर अनुराधा जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर रूपाली जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर ये बता रहे हैं कि भैषज रत्नावली में टू टाइप के व्रण राक्षस तेल बताए हैं। अभी एक तो मैंने बता दिया, ये चीज़ नया है सभी लोगों के लिए, इसलिए मैंने एक ही चीज़ बताया, आप दूसरा भी यूज़ कर सकते हैं। डॉक्टर अभिलाषा जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर ममता शर्मा जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर रंजीता जी बोल रहे हैं कि अगर पेशेंट को सल्फर ड्रग, वो मैंने बता दिया कि उनको नहीं देना है। डॉक्टर विकास जी बहुत बढ़िया चीज़ पूछ रहे हैं कि कान में अत्यधिक खुजली लेने पर क्या इसे डाइल्यूट करके कान में डाल सकते? डाइल्यूट क्यों करेंगे, डायरेक्ट डालिए ना इसको, डाइल्यूट क्यों करना है? इसमें कोई ऐसा द्रव्य तो है नहीं, कान में डाल सकते हैं इसको आराम से। सरसों का तेल कान में डालते हैं कोष्ण करके, इसमें गंधक है, मनशिला है, वो तो खुजली और कंडू के लिए तो बताया ना सर, खुजली के लिए, कंडू के लिए, क्लेद के लिए तो बताया है। खुजली हो रही है तो इसका डाइल्यूट क्यों करना है, डायरेक्ट डाल सकते हैं।
डॉक्टर भारती पटेल जी बोल रहे हैं कि एक पेशेंट को वमन कराना है तो ब्राह्मी घृत वचा कुष्ठ शंखपुष्पी वाला ले सकते हैं? क्यों नहीं ले सकते हैं? लेकिन हाँ आप ले सकते हैं, लेकिन महातिक्त घृत का ज़्यादातर प्रचलन है। ब्राह्मी घृत करना है तो करिए ना, अगर मेध्य काम करना है, दीपन पाचन और मेध्य कार्य करना है तो ब्राह्मी घृत का करिए आप। आपने जितने भी द्रव्य बताए सब मेध्य हैं, ब्रेन रिलेटेड है तो उस पर आप कर सकते हैं। अपस्मार का पेशेंट है, उन्माद का पेशेंट, आपको कौन से पेशेंट को करना है उस हिसाब से आप करिए तो ये ज़्यादा फायदा करेगा। डॉक्टर मनोज कुमार जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर अदिति जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर अदिति त्रिपाठी मैडम भी हैं, डॉक्टर अदिति बत्रा भी हैं, आप शायद पंजाबी हैं। डॉक्टर योगेश्वर जी नमस्ते प्रणाम आपको। आप लोग इसका प्रयोग करें। और कैंसर में जो ऐसा कैंसर होता है जो ठीक नहीं होता, योगेश्वर जी के वजह से मुझे याद आ गया, कैंसर के पेशेंट में भी अगर इससे आप प्रतिसारण करेंगे ना तो बहुत अच्छा फायदा होगा। डॉक्टर रंजीता जी बोल रही हैं कि मेरा आउट ऑफ टॉपिक क्वेश्चन है कि चरक जी ने पंचजन्य वर्ग कौन नहीं बताया, दीपनीय वर्ग बताया है, पाचनीय वर्ग क्यों नहीं बताया? पाचनीय, अच्छा दीपनीय वर्ग बताया, पाचनीय वर्ग नहीं बताया है। आउट ऑफ टॉपिक आपका क्वेश्चन है, ठीक है। उसमें उन्होंने जो है अग्र संग्रह में देखेंगे तो उसमें पाचन में सर्वश्रेष्ठ कौन सा है, मुस्ता बताया है उन्होंने। और जो दीपनीय द्रव्य होते हैं वो पाचन भी होते हैं। अभी चरक संहिता जो है ना वो ऐसे डिजाइन करके लिखी गई है कि ना अति संक्षेप ना अति विस्तार, उनको जो जो चीज मेन मेन लगा वो उन्होंने बता दिया। अब वो आ, मतलब जरूरी है क्या कि सब चीज बताएंगे? वो चरक संहिता में बता दिया कि ये दवाई लो ये दो। अब वो ये तो नहीं बताते हैं कि डोज इतना दो, ये ऐसा करो वैसा करो, उनका क्योंकि अति विस्तार का तो लिमिट नहीं रहता और अति संक्षेप तो समझ नहीं आएगा। उन्होंने खुद ही लिखा है कि मैं, हम लोग जो लिख रहे हैं वो अल्प बुद्धि वैद्यों के लिए लिख रहे हैं, जो बुद्धिमान है वो लोग को तो हम एक गाइडलाइन दे रहे हैं, बुद्धिमान वैद्य तो इसको खुद समझ के लिख सकते हैं। इसलिए डॉक्टर रंजीता जी आप खुद विद्वान हैं, चरक संहिता में तो आपको गाइडलाइन दिया है, आप पाचनीय वर्ग बना सकते हैं, उसमें मुस्ता है, पाचन करने वाले सारे द्रव्य करके आप बना सकते हैं गण, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉक्टर उषा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर उषा जी आप स्किन का प्रैक्टिस करती हैं, हेयर का करती है, कॉस्मेटोलॉजी करती है आयुर्वेद का। व्रण राक्षस तेल आप खुद बनाइए, भेषज रत्नावली में व्रण शोथ रोगाधिकार में बताए, इसका प्रयोग करिए और हमें भी बताइएगा कि कैसा रिजल्ट आ रहा है। महाराष्ट्र में तो यूज होता है इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। डॉक्टर प्राची जी नमस्ते प्रणाम आपको। आप लोग सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक हैं और न मुझे सच में बहुत दिल से खुशी होती है कि मैं आप लोगों से आयुर्वेद का इतना अच्छा अच्छा द्रव्य शेयर करता हूँ। नहीं तो लोग क्या करते हैं कि आयुर्वेद में आते हैं और डिप्रेस्ड रहते हैं कि आयुर्वेद में क्या है, आयुर्वेद में एंटीबायोटिक नहीं है, आयुर्वेद में ये नहीं है, आयुर्वेद में इंजेक्शन नहीं है, आयुर्वेद में ये नहीं है वो नहीं है। कुछ लोग एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ खाते हैं, लेकिन जिनको काम करना होता है वो तो करते हैं और सक्सेसफुल होते हैं।
मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया है और इंटरेक्टिव सेशन का मैं जूम का पासवर्ड दे देता हूँ, पासवर्ड और आईडी देता हूँ। आप सभी लोगों का इंटरेक्टिव सेशन में स्वागत है, वह फ्री है सभी लोग के लिए, उसमें पैसा नहीं देना है। व्हाट्सएप ग्रुप अगर ज्वाइन करना है तो उसके लिए आपको पाँच सौ रुपये पर मंथ देना है और गूगल फॉर्म भरना है। लेकिन जो लोग इंटरेक्टिव सेशन में संभाषण करना चाहते हैं, सभी लोगों के लिए फ्री है, सभी लोगों के लिए ओपन खुला हुआ है। जूम का आईडी और पासवर्ड देखिए यहाँ पर दिया है। आप सभी लोगों का स्वागत है, जूम पे आइए, हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोगों के केस। सॉरी यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया, मैं इसको फिर से ये कर देता हूँ। ये ना मैं जूम का आईडी पासवर्ड फिर से लिखता हूँ, सेवन थ्री जीरो होना चाहिए जूम का ना। ये जो मैंने पासवर्ड लिखा थोड़ा गलत हो गया, मुझे क्षमा करिए। पासवर्ड आप सभी लोग आएंगे ना तो वहाँ हमें अच्छा लगता है, और उसका पैसा भी नहीं देना है, आप फ्री में आ सकते हैं सभी लोग। सभी लोगों का वो स्वागत करते हैं हम लोग। इंटरेक्टिव सेशन आठ बजे शुरू होगा, सभी लोग आ जाइए। और ये आ, मैंने जूम का आईडी पासवर्ड दे दिया है, ऊपर वाला कट कर दीजिएगा, वो यहाँ नहीं हो पाएगा शायद, मेरे से डिलीट नहीं हो पाएगा, मैं मोबाइल से डिलीट कर दूंगा। तो अभी का मैं सेशन बंद करता हूँ। आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग बहुत अच्छे वैद्य हैं। पिछले जन्म का पुण्य कर्म है मेरा कि मुझे आप लोगों के साथ यह आयुर्वेद का प्रचार प्रसार करने का मौका मिल रहा है। आप लोग भी प्रचार प्रसार कर रहे हैं, ये मत सोचिए कि मैं ही कर रहा हूँ, मैं केवल आयुष दर्पण पे कर रहा हूँ। आप लोग तो पेशेंट को ठीक करके आयुर्वेद को बढ़ा रहे हैं, तो आप लोग तो ग्रास रूट लेवल पे काम कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, आप लोग भी कर रहे हैं, इसलिए आप लोग श्रेष्ठ चिकित्सक हैं, पुण्यात्मा हैं आप सभी लोग। तो मैं आप सबको नमस्ते प्रणाम बोलता हूँ। और आठ बजे मैंने देखिए जूम का आईडी पासवर्ड दिया है, वो डाल के आप लोग सब लोग ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, तो प्रणाम, नमस्ते।